pakistan की एयरफोर्स ने Afghanistan के घर में घुसकर सर्जिकल स्ट्राइक कर दिया है। इस हमले में pakistan ने टीटीपी आतंकियों के ठिकानों पर बड़ा हमला किया है। साथ ही इसमें तहरीक-ए-तालिबान pakistan यानी टीटीपी के एक कमांडर के घर को भी निशाना बनाया गया है। Afghanistan से आ रही खबरों के अनुसार pakistan के उत्तरी और दक्षिणी वजीरिस्तान जिलों के साथ सीमा से लगे Khost और Paktika प्रांतों में स्थित दो अलग-अलग क्षेत्रों में हवाई हमले हुए हैं। pakistan के इस हमले को Afghanistan के उन हमलों की प्रतिक्रिया के तौर पर देखा जा रहा है, जिसमें Afghanistan ने pakistan के वजीरिस्तान इलाके में हमला कर सात पाकिस्तानी सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया था। उसके प्रतिक्रिया स्वरूप pakistan के राष्ट्रपति आसिफ अली जरदारी ने कहा था कि हर शहीद जवान के खून का जवाब आतंकवादियों को देना होगा। pakistan के राष्ट्रपति कार्यालय से जारी में बयान में जरदारी ने कहा कि pakistan के लोग और उसके सशस्त्र बल एकजुट हैं और एकजुट होकर आतंकवाद का सामना करेंगे। प्रत्येक शहीद जवान के खून का आतंकवादियों को हिसाब देना होगा। इसके बाद ही Afghanistan पर हमला किया गया और दो अलग-अलग स्थानों को निशाना बनाया गया, जिनमें Paktika प्रांत के लामन और Khost के पासा इलाका शामिल है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Paktika प्रांत के लमान में टीटीपी कमांडर अब्दुल्ला शाह के घर को निशाना बनाया गया है। कमांडर अब्दुल्ला शाह को टोपगर के नाम से जाना जाता है, जो दक्षिणी वजीरिस्तान के ऊपरी हिस्से में शक्तोई का निवासी है। टीटीपी सूत्रों ने भी हमले की पुष्टि करते हुए बताया है कि शाह का घर मलबे में तब्दील हो गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, इसके पहले 16 मार्च को देर रात जरदारी आतंकी हमले में मारे गए लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ अली और कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर के जनाजे की प्रार्थना में शामिल हुए। जरदारी ने जवानों को श्रद्धांजलि दी और आतंकवादियों को पूरी ताकत से जवाब देने की बात कही। जरदारी ने कहा, देश के बहादुर भाई, बेटे और दोस्त सीमाओं की रक्षा कर रहे हैं। उन्होंने वादा किया कि धरती के बेटों का खून बेकार नहीं जाएगा। पाकिस्तानी सेना के दो अधिकारियों की पाँच जवानों समेत आतंकी हमले में मौत हो गई थी। विदेशी मामलों के जानकारों का मानना है कि Afghanistan की सीमा में घुसकर की गई pakistan हमले के बाद अब तालिबान का भड़कना तय है, खासतौर पर तब जब दोनों के रिश्ते पहले ही सही नहीं चल रहे हैं और सीमा समेत कई मुद्दों पर विवाद बने हुए हैं। साथ ही आपको बता दें कि सैनिकों के अंतिम संस्कार में joint chiefs of staff committee के अध्यक्ष जनरल साहिर शमशाद मिर्जा, सेना प्रमुख जनरल सईद असीम मुनीर, विदेश मंत्री इशाक डार के साथ साथ आंतरिक मंत्री मोहसिन नकवी, वरिष्ठ सेवारत सैन्य और नागरिक अधिकारी रिश्तेदार भी शामिल हुए। प्रतिबंधित Tehreek-e-Taliban Pakistan के हाफिज गुल बहादुर समूह ने सैन्य चौकी पर आत्मघाती बम विस्फोट की जिम्मेदारी ली। अंतिम संस्कार रावलपिंडी में किया गया। हमले की जिम्मेदारी लेने वाला पाकिस्तानी तालिबान नेता हाफिज गुल बहादुर का समूह उत्तरी वजीरिस्तान में सबसे मजबूत आतंकवादी समूहों में से एक है। इससे पहले वो 2014 में ऑपरेशन ज़र्ब ए अजब के बाद Afghanistan भाग गया था।